तो अब हम देखते हैं एक और conversion hexadecimal to decimal and decimal to hexadecimal तो एक हम decimal नमबर लेते हैं पहले देखते हैं decimal to hexadecimal 44816 यह कोई decimal नमबर है हमको इसको hexadecimal में change करना है ठीक है यह दिख रहा है बेस हमारा यहाँ पर 10 है decimal है और इसको hexadecimal चेंज करना है यहाँ पर 16 यहाँ एच भी लिखा जा सकता है question कोईसा भी हो तो decimal to hexadecimal चेंज करना हो तो क्या करेंगे 16 से डिवाइड करेंगे ठीक है तो 44816 इसको 16 से डिवाइड किजी आप आएगा 2801 फिर 16 से डिवाइड किजी रिमेंडर यहाँ पर क्या आएगा 0 फिर 16 से डिवाइड किजी रिमेंडर यहाँ पर क्या आएगा 0 फिर 16 से डिवाइड किजी रिमेंडर 1 फिर 16 से डिवाइड किजी रिमेंडर 15 अब आप इसको 16 से डिवाइड नहीं कर सकते हैं और यह नंबर भी हमारा 10 आ गया और एक्साडेसिमल नंबर में तो 10 आता नहीं है लेकिन आप हम इसको डिवाइड भी नहीं कर सकते हैं इसको पहले लिखेंगे नीचे से उपर तो यह हो गया 10 15 और 0 अब एक्साडेसिमल में 10 होता नहीं 15 भी नहीं होता है 10 के लिए हम क्या लिखते हैं हेक्साडेसिमल में ए लिखते हैं ठीक है और 15 के लिए क्या लिखते हैं F और यह 1 भी थो है 1 तो यह रहेगा और 0 तो 0 रहेगा तो हमारे क्या चेंज हो गया E F 10 ये हो गया हमारा Hexadecimal में 16 या X तो हमें Decimal दिया हुआ था, hexadecimal में change किया, 16 इद इड़ किया अब हमें अगर यही दिया हो, उल्टा, hexadecimal दिया हुआ है E F 10 दिया हुआ है, यह hexadecimal दिया हुआ है और उनसको बोल रहा है कि हमें decimal में change करो तो पहले तो हम क्या करेंगी इसको E F 1 0 इस पोजिट क्या लेंगे 16 पर पावर 0 इस पोजिशन को लेंगे 16 पर पावर 2 इस पोजिशन को 16 पर पावर 3 ठीक है तो 16 इन्टू 16 का क्यूब ठीक है यहां पर 16 का क्यूब होगा 16 का क्यूब कितना होगा 4096 16 का क्यूब होगा इन्टू A यहां पर A ने लिख सकते हैं नो क्योंको डेसिमल में चैंज करना है तो A किसको रिपर्जेंट करता है 10 को 10 प्लस 16 का स्कुआ है 16 का स्कुआ होगा 256 इन्टू F F क्या होगा 15 प्लस 16 इन्टू 1 प्लस 16 पर पावर 0 इन्टू 0 यह हो गया 40960 प्लस यह हो जाएगा 3840 प्लस 16 यह तो हो गया 0 अब आप इसको सम किजिए तो आएगा 44816 यह हो गया हमारे डेसिमल नमबर ठीक है तो यहां पर आप लिख जिए 44816 एक्साइडिसमल में दिया हो था हमने क्या किया वही जो हम पीछले वीडियो में भी कर रहे है कि अगर एक्साइडिसमल या औक्टल या बाइंडर में दिया हो इस पोजिशन को 0, 16 पर पावर 0, 16 पर पावर 1, 16 पर पावर 2, 16 पर पावर 3 ऐसे consecutive बढ़ेंगे और इसको consecutive multiply करेंगे और इसको add करतेंगे ठीक है यह हमने देखा एक्सेल डेस्मल टू डेस्मल और डेस्मल टू एक्सेल डेस्मल अब हम देखते हैं octal to binary and binary to octal कैसे convert करते हैं ठीक है एक नमबर हमारा दिया हुआ है 7108 ठीक है इसको हमको binary में change करना है यह octal है इसको binary में change करना है एक चीज आप में त्यान रखिए कि binary में अगर 0 है तो binary में इसको 0 कैसे लिखते है 0 1 है इसको 1 लिखते है 2 है decimal नमबर उसको binary में कैसे लिखते है 1 0 इसको बोलेंगा 1 bit का है 1 bit इसको बोलेंगा 1 bit का है इसको बोलेंगा 2 bit का है अगर हमें 0 को 2 bit में लिखना है तो 2 0 लिख देंगे 3 bit में लिखना है 3 0 लगा देंगे 1 को अगर 2 bit में लिखना है 0 1 अगर 3 bit में लिखना है 001 ठीक है अगर 2 है 2 को अगर बोला जाया कि binary में हमें लिखना है और 3 bit में लिखना है तो क्या लिखेंगे 0 1 0 इसके आगे 0 लगा देंगे त्यों तो ताइं भीड तो यह है हमारा ओक्तल में और हमेंसी चेंज करना करना ने में तो और सारे उंबर को क्या करेंगे इसका बाइनडरी लिखेंगे ऑप लिखेंगे तो कितूं नहीं बीट य명 के neighbours लिखेंगे तो एड़ का क्यूं भूता है एट नहीं दूंत तो लेकिन इसको 3-bit बनाना है तो इसको आगे दो-जीरो लिखते है थीक है 7-7 का बाक्ट तो 7108 इसका बाइंडरी क्या होगा है ट्रिपल बन डबल जीरो वन ट्रिपल जीरो यह गवाइंडरी ठीक है जैसे एक और कुश्चन हो 12 दिया हुगा है 12 ओक्टल में और हम इसको चेंज करना के समां बाइंडरी में वन ओर ट्रुर ठीक है इसको हम इसका बाइंडरी लिखेंगे 2 का बाइंडरी लिखेंगे 3 बीट में तेक है 2 बाइंड़ी 3 बीट में क्या हो जागा इस ऩहीं को शेंज करना 3 लगा देना ये चा दो होगए भार में आगे एक जीलो प्रभाट को मैं या होता होतमात लेकिन हम भार मैं को करना है 3 पीक अलगा देरीहरा कि क्षिपवेर्ण के यो इसरो कते हीला में फ्रतर फिस्कुप इस चैन्ज सीच और अब हम अजन पार लेते हैं ओक्तल में कुस्चिन जैसे 12.15 तो यह और इसको को बैंडर में चेंज करना है तो हम में कुछ नहीं करना होगा decimal की इस पहले पार्ट को अलग binary में change करेंगे इसको अलग change करेंगे ठीक है तो यह 12 है 0.15 इसको इसको और इसको सबको 3 bit में लिखेंगे तो 5 का binary क्या होता है 101 1 का तो 1 होता है 3 bit में change करना है 2 लगा दिया इसको 2 का binary होता है 1 0 3 bit में change करना है 0 लगा दिया 1 का binary होता है 1 इसको 3 bit में change करना है आगे 2 0 लगा दिया बस हो गया इसका binary हो जाएगा 001 010 001 और किसके बाद जहां पॉइंट आ में वहां पॉइंट लगा देना होता है यहां पे हम पॉइंट लगाना था यह क्या बाइंडरे ऑक्तल में था बाइंडरे में change करना था तो ऑक्तल के हर डिजिट के को हो बाइंडरे नंबर में लिस्ट हर डिजिट का बाइंडरी लिख देंगे और कितने बीट के लिखेंगे तिन अब हमें बाइंडरे दिया और हम आए उसको क्या करना श्यक्तिक्त करना रसम इसी को ले लिए ले ले यते हैं लिट क्र443 साई-irs वन है कि देपОल मावगे यह दिज्ञा करना इसको किस इसे करेंगार थैसे dentist सफ्सीन नि स्कर्थ परिडंडर करेंगए थिलनिक करेंगे तोपर सDINGक्राइक थे और आदिंस लेपस्टों कुत यह वन compliments ऐलए एक पे wrapping अ यह थे Vegeta 1 1 11ILL एक पेर हुआ आपको इसको सिं़ल करें जे हें और क्या करेंगे हैं। डेसिमल लिखतेंगे, डेसिमल या ओक्टल नमबर में लिखेंगे, तो 00 को तो 0 होगा, यह 001, यह किस नमबर का बाइंडरी है, यह देखेंगे हम, यह 1 का बाइंडरी है, तो 1 लेख दिया, यह 311, किस का बाइंडरी है, किस नमबर का बाइंडरी नमबर है, तो 7 का, तो यह ह यह होता है। 6001 0000110101 और यहाँ पर पॉइंट लगाय होता है यहाँ पर पॉइंट के इस साइड वाले को ut he waited अर पॉइंट के इस साइड वालों को ऐसे प्ये nehme tik इसको एक प्येने हैं इसको एक वंपि acting करते हैं कि point की सेट विलंग का is direction पेरिंग करते हैं क्योंकि अगर कोई नंबर जैसे यहां पर वन होता तो यह तो प्र नहीं बन पा रहा है किसका यह binding number है तो यह एक पेर था यह किसका है नहीं यह पेर किसका था यहां पुटा यह पेरिंग आप जहां से किजिए हो तो यह है टू ठीक है और यह है वन और यह है वन और यह किसका है यह भी बन है और यह फाइफ है और यह फोर है और यहां पर पॉइंट है ठीक है तो यह हो गया 112.154 यह हो गया हमारा किसमे है बाइने जा आक्टल में कर Quinn करना है चेंज करना है कि और यहाद जो अंबर का जो भी नंबर होगा उसको ठीग हापेरिंग करनेंग है त्री छी का और उसका अमें और चेंज करना होगा कि नंबर का वह यह बंद्मद od ठीक है, अगर एक और question आपको लेना है, तो ले लेते हैं, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 0, 0, ठीक है, तो point की side आपको एक प्यर, यह एक प्यर हुआ, और ये पन नहीं रहा है इसको ऐसे 20 लगाकर इसको एक पेर बना लेंगे पॉइंट की सेड वाले को इस से पेर इंग करें एक पेर यह हुआ एक पेर यह हुआ और एक पेर यह हुआ अब सबका लिखते हैंगे 111 उता है 7 ये है 1 ये 111 हो गया 7 पॉंट-पॉंट यह हो गया आपको फॉ यह गया अपको जीरो जीरो का बैस्टिरी यह तो यह हो गया Jefferson जीरो पॉंट-फोर-जीरो किसमें यह गया बैस्तिरी में है लाक्टल में और यह थी तहा को हो वाइंडर में वाइंडर हम ने ओक्टल चेंज कर लिया ठीक है अब हम देखते हैं वाइंडर टो क्टल हो गया है अब देखते हैं कि हैक्षडिस्मल तो मैं लिए क्यादर चेंज